नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का सही जानकारी यूट्यूब चैनल पर दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं चर्चा करने वाला हूँ कि भोध पूर सा इनकों कुछ जो परिशानी हो रही है इसी एचेस में अपना इलाज कराने से सम्बंधित तो दोस्तों उसके पीछे की क्या कहानी है उसी पर आज मैं बात करूंगा और दोस्तों यदि वीडियो आए पसंद तो लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा से शेयर करें और यदि चैनल पर नए है तो इसे सब्सक्राइब करके घंटी के निसान को जरूर दबा आया था ECHS में हो रही परेसानियों को ले करके उन्होंने बड़ा लंबा चौड़ा उत्तर दिया था लोकसभा के अंदर जिन लोगों ने नहीं देखा वो आई बटन में सजेस्टोरे वीडियो पर क्लिक करके भी देख सकते हैं या फिर डिस्क्रेप्शन में लिंक है वहा उस सारी फैसल्टी सैनिको को लब्द कराई जा रहे हैं किसी प्रकार का कोई भी समस्या नहीं और हर तरफ बल्ले बल्ले है यानि उनका कहने का यहीं मतलब था लेकिन दोस्तों उस वीडियो के उपर इतने सारे कमेंट्स आए और हर प्रकार का उसमें हमें कमेंट्स देखन को मिला साथ भी बहुत सारे सुझाओ भी थे जिन्हें देख करके मुझे लगा कि मुझे इस पर जरूर एक वीडियो बनाना चाहिए क्योंकि कोई भी सुधार होता है तो दोस्तों उपर वालों का तो हात होता ही होता है उसमें बहुत ज्यादा योगदान जो नीचे लेवल क होता है जो कि इस प्रोसेस को फालो करवा रहे होते हैं अधिकांस मामलों में यह देखा गया है कि ECHS के जो सदस्य है भूतपूर सैनिक वो जब बाहर से दवाईया खरीद करके अपना इलाज कराते हैं और जब उसको क्लेम के लिए वो सम्मिट करते हैं तो उसमें बहुत लंबा प्रोसेस चल जाता है या फिर वो जो प्रोसेस होता उसके बीच में है उनकी या तो फाइल नहीं मिलती है या फिर इस तरह समस्याएं आती है कि उनका जो क्लेम है वो फंसा हुआ पढ़ा रहता है दोस्तों जब इसके बारे में सुझाओ मांगा गया तो दोस्तों बहुत सारे लोगों ने बढ़ चड़कर की एक बात ही बताई है वो यह थी कि दोस्तों यह जो स्टाफ होता है यह चेंज होता रहता है कोई तो एक साल के अंदर ही कोई दो साल के अंदर ही क्योंकि यह जो पूरा स्टाफ होता है यह contract के वेस पर होता है और जैसे ही contract खतम हुआ वैसे staff change तो जो नया स्टाफ आता है वो पहले वाली जो लोग डूटिया कर रहे थे वही सीखने में ही उनका जो समय है वो बरबाद हो जाता है और जो इनके सम्मिट किये गए बिल होते हैं उनको क्लियर करने से सम्मंधित अगर जानकारियां मांगी जाती हैं तो कोई संतोज जनग उत्तर नहीं होता है और फाइले इधर से उधर चलती रहती हैं तो दोस्तों जहां तक इसकी बात है तो मैं भी यही चाहूंगा कि यह जो staff है इसको permanent कर दिया जा हाना कि इसे casual या जो भी इनका process है जैसे कि यह लोग contact base पर रखते हैं यानि कि adopt तो वैसे ही रखें परंतु इन लोगों को पर्मा यानि अस्थाई रूप से रख लिया जाए और यदि इनके खिलाब किसी प्रकार का कोई भी discipline action लिया जाता है किसी मामले में ग आप permanent कर लेते हैं तो दोस्तों इससे ये समस्या बिलकुल ही दूर हो जाएगी क्योंकि जो बंदा एक ही छेतर में लगाता और वही काम करता है उसे हर प्रकार से हर चीज का knowledge हो जाता है हर policy के बारे में उसे पता हो जाता है और एक एक जो भी उसका claim है उसके बारे में उसे अच्छा खासा knowledge हो जाता है इस बीडियो को जो भी लोग देख रहे हैं चाहे वो सेवरस सैनिक हो अथवा रिटायर हो चुके सैनिक अर्मी तो दोस्तों मैं यही चाहूंगा और सैद आप भी यही चाहेंगे तो इसलिए आप इस बीडियो को जादा से जादा सेयर करें ता अब मैं बात करता हूँ दूसरी समस्या के बारे में तो अधिकतर दोस्तों देखा गया कि पॉली क्लीनिक की जो दूरी है कहीं कहीं पर तो यह 200-500 किलो मीटर तक की दूरी पर भी इस्थित है तो सरकार को इस बारे में कुछ न कुछ तो सूचना ही चाहिए और सैनिकों की स जरूरत है ऐसा मेरा मानना है दोस्तों इसका जो टाइमिंग है वो भी एक बड़ी समस्या है अधिकांस लोगों के द्वारा इस बारे में कमेंट किया गया है कि इसका जो टाइमिंग असाड़े याड़ बजे से लेकर दो पार दो बजे तक यानि जो पॉली क्लीनिक होते ह उनका टाइम और उसके बाद दोस्तों इसमें मरीज नहीं देखे जाते हैं तो बहुत सारे जो हमारे श्रैनिक भाई हैं वो इस समय पर ना पहुंच करके या फिर आकस्मिक रूप में वो वहाँ पर अगर कुछ दिखाना चाहे तो दोस्तों ऐसी कोई सुविदा वहाँ पर होती है तो सरकार को इसमें भी कुछ न कुछ चेंजिस करके एक नया कोई बदलाव लागू करना चाहिए एक और बहुत परिसानी हो रही भूत पूर साहिनिकों को वो यह है कि दवाईयों का ना मिल पाना तो दोस्तों एकसर ऐसा देखा गया है और अधिकांस लोगों के द पॉली क्लीनिक में नहीं हो पाती है अकसर इन चीजों को लेने के लिए यानि कि इन दवाओं को लेने के लिए कई बार चक्कर काटने पड़ जाते हैं अधिकांस ये बोला जाता है कि दो दिन बाद आ करके ले लेना दो बारा बंदा जाता है तो फिर यही होता है कि आप पाएगी तो वो ठीक कैसे होगा दोस्तों तो इस बारे में भी सरकार को सुचना चाहिए पूद्पूर साइनिकों के द्वारा एक पॉइंट और उठाया गया है दोस्तों वीडियोज में कमेंट के माध्यम से की जो डाक्टर्स भरती किये जाते हैं ECHS पॉली क्लीनिक के अंदर तो उनका जो बेतन है उसे थोड़ा सा बढ़ाना चाहिए ताकि बेतन को देख करके सिविल में जो अच्छे अच्छे डाक्टर्स हैं वो भी ECHS पॉली क्लीनिक में अपनी सेवाएं देने के लिए राजी हो जाएं यानि कि वो लोग भी कॉंट्रेक्ट करें ताकि जो सेवाएं हैं वो और भी अच्छा और उम्दा क्वालिटी की हो जाएं ताकि जो भी भूदपूर सैनिक ECHS पॉली क्लीनिक में अपना इलाज कराने के लिए जा रहें उन्हें बेहतर से बेहतर और अच्छी सेवाएं मिल पाएं और जो अच्छे डाक्टर्स आते हैं वो दुबारा कॉंट्रेक्ट में बने रहें ताकि वो अपनी अच्छी सेवाएं दे पाएं जिन लोगों को ये वीडियो एकदम बेकार लगता है वो लोग इसे डिसलाइक करें और कमेंट बाक्स में हमें उसका कारण जरूर बताएं जिन लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा है और वो लोग इसका सपोर्ट करते हैं तो इसे लाइक करें और अपने दोस्तों के स ये इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं यदि आभी तक आपने नहीं किया है तो उसके बाद घंटी के निसान को जरूर दबाएं और दोस्तों इसी तरह की बहुत सारी इंफोमेशन वाली वीडियो हमारे चैनल पर अवलेवल हैं आप उस पर जा करके जानकारियां देख सकते हैं मिलूंगा एक नई जानकारी के साथ अगले वीडियो में तब तक के लिए जै हिंद जै भारत